हेलो दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप स्टोक मारक्रिक के अनदर काम करते हो तो आपको कौनसा ब्रोकर चूज करना चाहिए वैसे तो स्टोक मारक्रिक के अनदर बहुत सारे ब्रोकर हैं जैसे अगर हम बात करें तो बड़ा ब्रोकर है इंजरवन, जिरोधा है, ग्रो है, अपस्टोग है, मोतीला लोसवाल है और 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 भी ऐसे बहुत सारी ब्रोकर हैं वो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि उनमें किसमें क्या benefits हैं, क्या उनकी limitation हैं, उन तीनों को compare करेंगे ताकि आपके पास ये clear हो जाए कि कौन सा ब्रोकर है, जो आपकी जो requirement है, उसके coding आपके लिए बैतर है तो आएए शुरू करते हैं, आज का वीडियो, सबसे पहले चानल को subscribe कर दिए, notification bell कोन कर दिए, आपको ऐसी ही informative वीडियो मिलती रहेंगी तो दोस्तों, हमने इस चार्ट को पुरी तरह से differentiate किया है, आपके लिए कि आप इसे easy to understand कर पाई, आप देखिए जहाँ पर तीन ब्रोकर का नाम है, इंजरवन, जिरोदा और ग्रोब, और ये कौन-कौन सी service देते हैं, वो जहाँ पर mention है, और साथ में उन service में कौन सा press point है, कौन सा negative point है, वो जहाँ पर mention करेंगे, और साथ में total service, कि कौन ज़्यादा बढ़िया service दे रहा है, उसकी नीचे हम calculation भी करेंगे, ताकि आप clear कर पाओ, कि आपको कौन से broker के साथ हागे बढ़ना है, तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं, इंजरवन, जिरोदा, ग्रोब के अंदर जो rating मिलती है, यो user की तरब से इसको rating मिलती है, उस rating के point of view से देखते हैं, कि किसको कितनी rating मिली हुई है, तो सबसे पहले बात करेंगे, अगर overall rating की, तो जहाँ पर आप आप देखी, angel one को जो overall rating मिली हुई है, वो मिली हुए 4.5 की, जिरोदा की बात करें तो उसकी rating point आगे है grow से, अब अगर broker चार्ज rating की बात करें, जो broker चार्ज लेते हैं, उसके उपर जो user की rating है, उसको देखें, तो 4.5, 4.5 और 4.5, तीनों के तीनों broker की rating है, वो almost same है, तो जहाँ पर किसी को भी हम जहाँ पर point नहीं देते, कोई भी किसी से आगे जा पीशे नहीं है, अगर तीसरी rating की बात करें, तो trading platform, as a trading point of view से, इसको जो rating मिली हुए है user की तरब से, angel one को मिली हुए है 4.5, jiroda को मिली हुए है 4, और grow को भी मिली हुए 4, तो इस point of view से देखें, तो angel one जहाँ पर भी बाकी दोनों broker से आगे है, अगर हम investment offering की बात करें, तो उसके अंदर angel one क पांच, jiroda को 4, और grow को भी 4 की rating है, और जहाँ पर भी जो angel one है, वो बाकी दोनों broker से आगे है, अब जहाँ पर अगर customer service की बात करें, जो customer को जो service प्रोवाइड करते है, उसके उपर rating क्या है, उसका result क्या है, तो angel one को 4 की rating मिली हुए है, जबकि jiroda को 4.5 है, और grow को भी 4 है तो जहाँ पर जिरोधा आगे है, अब जहाँ से अगर देखें, 1, 2, 3, इसके होगे total 3 point, 3 point में यह बाकी दोनों broker से आगे है, अगर जहाँ पर बात करें तो इसके 2 point और जहाँ पर grow का 0 point, तो जह आपको इसकी rating की calculation समझागे है, अगर rating के point of view से देखें, क्योंकि rating भी बड इसके बारे के बारे दो बात करते हैं, अब जहाँ पर हम सबसे पहले बात करते हैं, opening fees की, कि जितने भी जे broker हैं, जब हम इनको open करते हैं, तो जह हम से क्या charge लेते हैं, अगर हम बात करें angel 1 की, तो angel 1 की जो opening fees है, वो कोई भी ने रहती, जिरो रहती है, तो जह free of course आप इसक तो जीरोधा जो है वह जहां से ज़्यादा पैसा ले रहा है तो हम इसको टिक करते हैं और इसको टिक करते हैं जो डोनों जिरोधा से आगे हैं कस्टमर पॉइंटव व्यू से देखा जाए तो अब ओपनिंग वीज के बाद एक और चीज़ होती है वह होती है डिमाट एमसी अगर हम जहां पर DMART account के अंदर AMC की बात करें, तो जहां पर जो एंजर मन है, वो 240 रुपय लेता है पर येर के, एक सार के 240 लेकिन जब फर्स्ट येर के लिए क्या कर देता है, वेव कर देता है, तो जह फर्स्ट येर की जो सर्विस है उसको वेव कर देता है, आप अगर जिरोदा की बात करें, तो जिरोदा जहां पर 300 रुपया लेता है पर येर का, और जह वेव भी नहीं करता, तो जहां पर आपको 300 रुपया पर येर का देना पड़ता है, करöoga अब इसके बाद हम जब trading करते हैं इन platform के अंदर जब आप इन platform के अंदर ट्रेडिंग करोगे तो आपको जहाँ पर equity trading करनी है, delivery trading करनी है, future करनी है, option करनी है, कौण सी trading करनी है और उसके उपर कितने charge है, उनके बारे में बात करें है अगर सबसे पहले हम आपक रीक की बात करूं इस एकूती चार्जी बेसे लेटा है यहां यह क्यों ayerson आपले में 0 लेता है लेकिंग स्वाइद आँनि आखिरो शीरॉप की बात एक तुम सोक्लिप in the यह भी चार्ज नहीं कर रहा और यह भी चार्ज नहीं कर रहा तो इसलिए यह एक प्वाइंट का बनता है अगर हम जहांपर इंट्राडे की बात करें इंट्राडे के उपर अगर हम बात करें तो जहां पर जो एंजर्वन है वो रहता है 0.03 जा 20 रुपया पर रेट का दोनों में से जो मिनिमम है वो जे चार्ज करेगा सेम चार्ज जहां पर जिरोधा का भी है 0.03 जहां 20 रुपया दोनों में से जो कम होगा वो चार्ज करेगा लेकिन ग्रोग की बात करें तो ग्रोग का सेम रहता है 0.05 जहां 20 रुपया जो दोनों में से कम है थो अगर निट्रा ले की बात करें तो जहां पर एंजल वन और जीडूता दोनों का चार्ज हो प्रोग के मकाबले कम है लेकिन जब हम फ्यूटर में आजाते हैं जहां पर आप फ्यूटर की बात करोगे तो future के अंदर जो angel 1 है वो 20 रुपए जहां पर flat हमसे चार्ज करता है 20 रुपए flat चार्ज करेगा हमसे angel 1 जिरोदा की बात करें अगर तो जिरोदा वही same to same 0.03 और 20 रुपए और अगर बात करें grow की तो वो भी 20 रुपए flat अगर हमारा जहां पर शोटर के लिए बात करें तो 20 रुपए से कम का अगर आपका ट्रेट चल रहा है 0.03 के कोडिंग तो जिरोदा जादा बैस्त है दोनों की मकाबले में तो जह टिक जाता है जहां पर जिरोदा को तो अभी हम इनको count कर लेते हैं एक दो और तीन पॉइंट 3 प्लस 3 कितना हो गया 6 अब जिरोदा की बात करें तो इसके अंदर भी 123 कितना हो गया 5 और अगर हम grow की बात करें और 1 और 2 प्लस 2 तो ठीक है इसके होगे total 6 पॉइंट इसके 5 और इसके 2 पॉइंट अभी भी एंज काफी लोग इसको यूज भी करते हैं लेकिन जहां पर जो एंजल वन है वो इसके उपर फ्लैड 20 रुपे चार्ज करेगा जिरोदा भी सेम करेगा फ्लैड 20 रुपे लेकिन जो grow है grow currency option की option हमें देता ही नहीं है तो जहां पर जहां पर service ही प्रवाइड नहीं करता है करंसी फ्यूचर के करंसी कि फ्यूचर तो उसका भी सेम है जहां पर फ्लैड 20 रुपीज है जहां पर भी फ्लैड 20 रुपीज है और जहां पर के service प्रवाइड नहीं करता तो इसके लिए भी ठीक जाती है जिरोदा और एंजर्वन को अब तीसरी एक और कडिगर आती है वह Agri की तो जो इंजर्वन है दूसरी है service हो जाती है एक करोध ओके तो दोनों के अंदर देख लेक्ते हैं वह 250 रुपई लेता है पर क्रोड और अगली की बात करें तो 175 पर क्रोड ऑके यह दोनों के चायप जास रहते हैं non-agri और एग्र के उपर लेकिन यही चीज अगर हम में लेकर आएं, जिरोधा के अंदर जो नोन एगरी होगा, उसके लिए सर्विस थोड़ी सी ज़्यादा है, और एगरी लेकर लिए, कितनी हैं, नोन एगरी के अंदर, तीन सो साथ पर करोड, और टू सेवंटी फाइव पर करोड, तो इंजर्बन की मकाबरे, जिरोधा में, जहाँ पर सर्विस चार्ज़ी जादा है, और grow, grow ज़से सर्विस हमें देता ही रही है, तो इस विए ज़हाँ पर जी हो, अब जहाँ पर जो जितने भी प्वॉय्ट अगर देखें तो इसके charges जादा इसके charges भी करें तो यह हमें same service दे रहा है कम chances की उपर तो टिक लगती है जहाँ पर angel one की हो अब दोस्तो एक चीज और भी है कि वो क्या है elgo trading हम elgo क से जरीए automatic trading कर सकते हैं लेकिन अगर हम elgo की बात करें तो elgo जो service होती है वो हमें मिलती है angel one के अंदर yes jiroda के अंदर भी yes लेकिन grow हमें कोई भी elgo की सुविदा जहाँ पर provider नहीं करता तो इसके चलते हैं जहाँ पर आगया लोग तो इसकी भी टिक चलती है जहाँ पर अब जहाँ पर अगर हम point देखें 1,2,3,4 6 plus 4 10 point होगे इसके 1,2,3 5 plus 3 कितने होगे एक और जहाँ पर 2 का 2 0 का 0 यहाँ पर आगर तो अभी भी आप देखो angel one आगे चल रहा है इन दोनों के comparison के मुकाबले अभी कुछ और भी service है चुकि मैं detail में आपको हर एक चीज जो है इस वीडियो में clear करना चाता हूँ वीडियो थोड़ा सा लंबा जरूर हो जाएगा लेकिन आप clear कर पाऊगे कि आपको किस broker के साथ आगे काम करना है बाकि grow भी बुरा broker नहीं है जिरोदा भी broker बुरा नहीं है अगर हम jam point आउ यू से देखें लेकिन बहुत सारी चीजें ऐसी है जो हम use भी नहीं करते हैं लेकिन हम उनके लिए pay भी करते हैं और हमें पता भी नहीं होता उस चीज का तो जे आपको clear हो जाएगा डिस्क्रिप्शन में आपको telegram का link, whatsapp, channel का link, whatsapp, group का link मिल जाएगा, वहाँ पर आप हमें follow कर सकते हो चलो, आगे बढ़ते हैं दोस्तों आगे आती है three in one account की सुविदा three in one account इसकी सुविदा जो मिलती है हमें angel run जहाँ पर provide नहीं करता लेकिन जरोदा हमें provide करता है और grow भी हमें three in one की सुविदा नहीं provide करता है तो अगर आपने three in one account यूज करना है तो वो सिर्फ और सिर्फ आपको जरोदा के अंदर में लगा है इसलिए जरोदा के उपर जे point बनता है अब दूसरी चीज़ एक और आती है वो है SMS alert अगर SMS alert की बात करें तो angel one हमें SMS alert की बिस्विदा देता है जरोदा नहीं देता और grow भी नहीं देता तो जे point बनता है angel one का अगर अब हम एक और point की discuss करें जो एक bagner level के लिए काभी ज़्यादा important हो जाता है वो होता है online demo अब online demo की बात करें जहां पर तो हमें angel one online demo की service देता है जिरोदा भी हमें online demo की service देता है लेकिन grow जहां पर भी हमें service नहीं देता है अब एक और point है वो trading वाले लोग समझ पाएंगे जो experience है कि market के closing का time क्या होता है intraday की closing का time क्या है जिसको हम scare of time भी बोलते हैं तो अब जहां पर हम बात देखें तो अगर scare of time की बात करें तो angel one का जो scare of time रहता है वो रहता है तीन बचके पंदरा मिनट शाम के लेकिन जिरोदा को जो time है वो है तीन बचके दस मिनट और grow का भी है तीन बचके दस मिनट जहां पर अगर हम comparison देखें जहां पर पंच मिनट हमें एक्स्ट्रा मिल रहे है तो एक्स्ट्रा तो एक मिनट भी बहुत ज्यादा हो जाता है अगर आप खुल ट्रेडिंग करें तो इसके चलते हैं जह जो पंच मिनट हमें जारा दे रहे है उसके लिए जह प्माइट जाता है जिरोधा भी देता है लेकिन ग्रोग के अंदर आपको ये सुविदा नहीं मिलती तो दोस्तों आप जहां पर अभी देखो इसका भी पॉइंट बन गया, इसका भी पॉइंट बन गया वन टू थ्री तो जहां पर जह तीन पॉइंट जहां पर और एड हो गए और जिरोधा के अंदर हो गए दो पॉइंट जबके ग्रोग के अंदर अभी भी जिरो तो टोटल पॉइंट उप जी बात करें जहां पर तो एंजर बन के तेरा जिरोधा के दस और ग्रोग के दो तो अभी कूछ और डिस्कशन है वो भी कर लेते हैं थोड़े से पॉइंट बचे हैं जो बहुत जिरूरी है तो वीडियो के साथ बने रहेगा आईए चलते हैं आगे अब तीन और मेजर पॉइंट है जो मैं आपके साथ डिसकस करना चाता हूँ पहला है डेस्क्टोप डेमो ओके अगर एंजलन की बात करें तो जे हमें डेस्क्टोप डेमो की सुवधा देता है लेकिन जिरोधा और ग्रोव दोनों जे सुवधा हमें नहीं देते हैं एक और पॉइंट है वो होता है वैंप ट्रेडिंग जे आपको एंजलन के अंदर भी मिल जाएगी जे आपको जिवधा के अंदर भी मिल जाएगी लेकिन ग्रोव के अंदर नहीं मिलेगी तो जहां पर आप देखो इसका पॉइंट बन गया जहां पर इन दोनों का एक एक पॉइंट बन गया अब एक लास्ट पॉइंट है वो जिरोधा हमें लाइप चैट की सुविदा नहीं देता और ग्रोव हमें जे सुविदा देता है तो जहां पर ग्रोव का और एंदरवन का एक एक है अब ही दोस्तों जहां पर देखें एक दो तीन तेरा प्लस तीन कितने हो गए टोटल सोला जिरोधा की बात करें तो जहां पर एक ही आया है तो ग्यारा और अगर जहां पर ग्रोव की बात करें तो दोस्तों जहां पर आपने देखा कि एंजल वन का अगर पॉइंट आफ देखें तो सोना पॉइंट ग्यारा पॉइंट और तीन पॉइंट है ग्रोव के पास लेकिन ए लेकिन उसके अंदर function बहुत कम है आपको आगे जाके वहाँ पर दिक्कत आ सकती है जिरोधा की बात करें तो बड़िया platform है बहुत ज्यादा grow भी किया है इसने लेकिन सबसे ज्यादा problem जे है कि इसके charges बहुत ज्यादा है आपको जे बाकी दोनों के मकाबले में से ज़्यादा charge ले रहा है अब अगर angel one की बात करें तो overall दोनों का अगर comparison किया जाए इसके साथ तो जेक काभी better service हमें provide भी करता है लेकिन बहुत सारे लोग है जिनको angel one का जो interface है वो थोड़ा सा difficult भी लगता है तो जे तीनों बढ़िया broker है आपको मैंने पूरी तरह से differentiate कर दिया जो भी इसके function है जो भी इसकी service है कहाँ पर जे हमें benefit दे रहे हैं कहाँ पर जे कुछ इसके अंदर drawbacks है तो आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा उमीद करता हूँ कमेंट section में कमेंट करके जिरूर पताना क्योंकि बहुत मेहनत लगता है कि सारा data collect करके आप तक ले के आना और आपको समझाना कि आपको easy to understand हो जाए clear हो जाए कि आपको आगे कौन से broker को choose करना है ऐसी ही और भी informative वीडियो आपको हमारी channel पर मिलती रहेंगी फिर मिलेंगे thank you